नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। सो I am sure आप सभी ने नाम सुना होगा of something called as AUKUS. AUKUS basically एक बहुत ही बड़ी डील हुई थी between Australia, the UK and the USA regarding a particular submarine, जिसको लेकर यूएसए बेसिकली यहां पे देने वाला था ऑस्ट्रेलिया को। इस पूरी की पूरी डील से अगर कोई कंट्री बहुत ज्यादा हताश और परेशान हुई थी वो थी France. और इनफैक्ट ये परेशानी इतनी बढ़ चुकी थी कि France के द्वारा अपने एम्बेसडर्स को रिकॉल किया गया था, जो कि इनके यूके, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया में एम्बेसडर्स थे। उस पर्टिकुलर जख्म को भरने के लिए कहीं ना कहीं अब यूएसए और France एक नई एयरक्राफ्ट कैरियर की डील के लिए बातचीत करनी शुरू कर चुके हैं। आप यहां पे देख सकते हैं फोर्ब्स का ये आर्टिकल है, USA French deal on new aircraft carriers could basically mend from could mend the rift from the sub snub. Sub snub क्या चीज है? जो आपका AUKUS का बेसिकली डील था वो सबमरीन्स का डील था, इसीलिए जो सबमरीन्स के स्नबिंग हुई है, अ, France की इस पूरे की पूरी डील के चलते, उसके चलते यहां पर ऐसा कहा जा रहा है कि शायद ये वाली डील उस जख्म को भर सकती है। बात करेंगे ब्रीफली AUKUS Deal के बारे में, उसके बाद बात करेंगे कि ये जो नई डील है इसके क्या-क्या प्रोविजंस हैं, क्या-क्या इसकी विशेषताएं हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well. AUKUS deal की बात करूं बहुत ही ब्रीफली, बेसिकली यूके, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा ये एक हिस्टोरिक सिक्योरिटी पैक्ट अनाउंस किया गया था एशिया पैसिफिक के इलाके में, जो कि माना जा रहा है कि ये बेसिकली शुरू किया गया है आपके चाइना को काउंटर करने के लिए। इसको कभी-कभार AUKUS पैक्ट भी कहा जाता है, इसको AUKUS अलायंस भी कहा जाता है और इसको कभी-कभार AUKUS Deal के नाम से भी जाना जाता है। आप देख सकते हैं इसकी जो फॉर्मल साइनिंग है ये हाल ही में हुई है। इसकी अनाउंसमेंट आज से लगभग दो सवा दो महीने पहले हुई थी, सितंबर के महीने में, लेकिन इसकी जो फॉर्मल साइनिंग है ये जस्ट पिछले हफ्ते की ही बात है जब ये कंक्लूड की गई है। अगर हम AUKUS पैक्ट की बात करें तो बेसिकली इसमें क्या है कि Australia would build a fleet of nuclear powered submarines with the help of the USA and the UK, एक ऐसी क्षमता जिसके चलते बेसिकली वो इंडो पैसिफिक रीजन में ज्यादा स्टेबिलिटी और अपनी डोमिनेंस को बढ़ाने की कोशिश करने वाले हैं। इस पूरी की पूरी चीज को लेकर France काफी परेशान था। AUKUS formation has ignited unprecedented French fury. France is upset because number one point, it has lost a mega submarine deal to the USA. इनकी एक बहुत बड़ी सबमरीन डील थी जो कि US के साथ इनको मिलने वाली थी, वो इनको नहीं मिली। और साथ ही में France यहां पर एक तरीके से काफी ज्यादा बेइज्जती महसूस कर रहा है बिकॉज France को इस पूरी की पूरी डील के बारे में जानकारी ही नहीं थी। उनको they were kept in the dark about what the other three democracies were planning. इसके बाद यहां तक बात सामने आई कि AUKUS की वजह से इतना गहरा जख्म France के ऊपर आया था कि US और ईयू के रिलेशंस भी खराब हो सकते हैं, और इतना ही नहीं यूएसए और नाटो के रिलेशंस भी यहां पे खराब हो सकते हैं, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा जो इंटरनेशनल कोएलिशन है इंडो पैसिफिक में, इसका जो दबदबा है वो कम हो सकता है। नाउ इस चीज को लेकर एक और चीज आपको बोलना चाहूँगा कि यहाँ पर एक्चुअली जो डील है ये केवल और केवल आपकी डील, अ, सबमरीन्स के साथ डील नहीं करती है। मॉरिसन जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, इन्होंने मेंशन किया that Australia will also acquire additional long range strike capabilities for the Australian defence forces. इसमें अलॉन्ग विद द सबमरीन्स इनको क्रूज मिसाइल्स मिलने वाली हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया को अवेलेबल करवाई जाएँगी। साथ ही में Australia will also get the joint air to surface stand off missiles which will enable so that इनके जो Hornet supersonic multi role combat jets हैं, अ, इनमें बेसिकली इनकी जो, अ, आप कह सकते हैं स्ट्राइक कैपेबिलिटीज और बेहतर हो सके। असल में france के यहाँ पे परेशान होने का एक और बड़ा कारण भी था। 2016 की बात है, ऑस्ट्रेलिया के द्वारा एक बड़ी डील को साइन किया गया था जिसके चलते वो france के जाने माने नेवल ग्रुप से 12 डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स को एक्वायर करने वाला था। लेकिन क्योंकि अब ऑस्ट्रेलिया ने ये वाली डील यहाँ पे फाइनल कर दी है with the USA and the UK, जिसके चलते अब ये वाली डील जो france के साथ थी ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैंसिल हो जाती है। The cancellation of the deal with Australia means high potential revenues for the French military industry are now lost. तो ये कुछ कुछ कारण यहाँ पे बन जाते हैं जिसकी वजह से france काफी ज्यादा परेशान हो जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये वो वाली आपकी सबमरीन है जो कि ऑस्ट्रेलिया एक्वायर करने वाला था from the France's naval group. Now इस पर्टिकुलर चीज को चलते france से कुछ कमेंट्री भी आई है। ये france के फॉरेन मिनिस्टर हैं जीन वाइज ले ड्रियान, इन्होंने क्या कहा, it's really a stab in the back, we had established a relationship of trust with Australia, this trust has now been betrayed. इसके बाद इन्होंने ये भी कहा कि France was the third largest provider of arms to Australia, जो कि लगभग 565 US dollars worth of weapons, 565 millions आएगा, आई एम सॉरी, यहाँ पर इतना वर्थ ऑफ वेपन्स ये लोग यहाँ पे सप्लाई कर रहे थे ड्यूरिंग दिस पीरियड, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के द्वारा एक तरीके से हमारी पीठ में छुरा थोपा गया है। नाउ आप देख सकते हैं इस चीज को लेकर france काफी फ्यूरियस था, इन्होंने अपने एम्बेसडर्स को रिकॉल किया फ्रॉम यूएसए ऑन ऑस्ट्रेलिया, लेकिन आफ्टर कुछ बातचीत होने के बाद ये चीज सामने आई कि france अपने एम्बेसडर्स को वापस भेजने वाला है to the USA after the Macron Biden call. अब ये वाली जो मैक्रॉन बाइडन कॉल है इसमें बेसिकली क्या बात हुई, ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर यूएसए के द्वारा france का जो एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका नाम है चार्ल्स डिगॉल, जो कि france की नेवी का फ्लैगशिप एयरक्राफ्ट कैरियर है, इसके अंदर कुछ कुछ रिपेयर्स हैं, कुछ कुछ नई टेक्नोलॉजीज हैं जो कि यूएसए इनको देने वाला है। नाउ ये वाला जो आपका एयरक्राफ्ट कैरियर है इसकी फोटो आप यहाँ पे देख सकते हैं। france का फ्लैगशिप एयरक्राफ्ट कैरियर है, उनकी नेवी का सबसे आगे चलने वाला कैरियर है। It is set to retire in the late twenty thirties, लेकिन इसका जो फ्लैट टॉप है इसको रिप्लेस करवाना है। And France intends to build a mid sized nuclear powered aircraft carrier, and इसके चलते इन्होंने यूएसए को अप्रोच किया है और यहां पर यूएसए ने ये काम करने के लिए हां भर दी है। यहां पर अगर आप देखेंगे बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो कि यूएसए France को ऑफर करने वाला है, France is eager to exploit EMALS. EMALS क्या चीज है? अमेरिका के द्वारा बनाया गया नया electromagnetic launch and recovery system है, जिसकी वजह से इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से जो लॉन्चिंग और इसकी जो आपकी, अ, क्या कहते हैं लैंडिंग है एयरक्राफ्ट की, ये काफी ज्यादा आसान और इंप्रूव हो सकती है। ईमेल सिस्टम की फोटो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से ये कैटापुल्ट सिस्टम के ऊपर बेस्ड है, जिसकी वजह से ये आपका काफी ज्यादा, अ, जो है इफेक्टिवली काम करता है। ये आपका ईमेल्स है, electromagnetic aircraft launch system is a type of aircraft launching system which is developed by General Atomics for the US Navy. और अब इसी पर्टिकुलर सिस्टम के पीछे बेसिकली France पड़ गया है कि अगर आप हमें ये वाला सिस्टम दे देते हैं उस केस में हम जो आपसे इतना नाराज थे वो शायद नाराजगी कम हो सकती है। नाउ यहां पर एक इसमें एंगल ये भी आता है, एक्चुअली अमेरिका और France दुनिया की बड़ी-बड़ी डेमोक्रेसीज हैं और यूएन में परमानेंट मेंबर्स भी हैं, तो यहां पर अगर इन दोनों के बीच में रिफ्ट आता है तो कहीं ना कहीं इसका फायदा चाइना को ही होगा। लेकिन इस पर्टिकुलर चीज को समझते हुए अब दोनों कंट्रीज साथ में आ रही हैं, ठीक है। France यहां पर अगर मान लीजिए कल को कुछ भी यूएसए के लिए डेवलप करता है या फिर ऑन द अदर वे कि यूएसए France के लिए कुछ डेवलप करता है, तो कहीं ना कहीं दोनों कंट्रीज को ही फायदा मिलने वाला है, right. America and France have a lot to offer each other in a shared aircraft carrier project. America के पास टेक्नोलॉजी है, एक्सपर्टीज है, वाइडेस्ट एक्सपीरियंस है with the carrier design. France basically यहां पर, अ, कुछ और यहां पे इनको ऑफर करेगा, ठीक है। सो कहीं ना कहीं ये एक दूसरे के साथ मिलकर के कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपनी कैपेबिलिटीज को और अपना जो, अ, रिफ्ट बन गया था उसको यहां पे इंप्रूव कर सकते हैं। अब रिसेंटली देखिए इन्होंने कनाडा में ऑपरेशन ननूक हुआ, वहां पर भी इन्होंने साथ में हिस्सा लिया, ठीक है, और, और भी कई सारी मल्टीनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइजेज में ये लोग साथ में हिस्सा लेते हैं, ठीक है। नाउ ऐसा एक्सपर्ट्स के द्वारा मानना है कि इवन AUKUS यहाँ पे साइन हो चुका है, ऑब्वियसली वापस नहीं होने वाला है, लेकिन कहीं ना कहीं जो आपकी सी है, जो आपका समुद्र है, वो एक सॉलिड फाउंडेशन ऑफर करता है to the two countries of France and the USA, जिसके चलते इनकी जो रिलेशन है वो आगे जाके और भी बेहतर हो सकती है। आप लोग क्या सोचते हैं कि क्या ये एक अच्छी डील है विद रिस्पेक्ट टू AUKUS? क्या यहाँ पे France इस चीज को लेकर जो है सेटिस्फाई हो पाएगा या फिर नहीं? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में देना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि हम लोग आपके लिए स्पेशल सीरीज रन कर रहे हैं जिसमें आपको जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना। 27 नवंबर को दोपहर 4 बजे क्लास होने वाली है, इसमें जुड़ना बिल्कुल नहीं भूलना। साथ ही में आपको मेगा कॉम्बैट में हिस्सा लेना है using my referral code ANIUPSC in order to get the various scholarships offered by Unacademy. और इसके अलावा नए ऑफर्स Unacademy आपके लिए लेकर आया है जिसमें आप लोग ANIUPSC कोड से 10% के डिस्काउंट के साथ साथ 2500 रुपए का और डिस्काउंट ले सकते हैं। इसमें आपको ये फायदे मिलेंगे, मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन 20 बुक्स आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी, साथ ही में टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। इसके साथ में आपको ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, मेरे द्वारा भी आपको ये वाली ऑफरिंग्स अवेलेबल करवाई जाएंगी। On that note I take your leave. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.